नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो वीडियो है डेली स्वैग का और इसका टाइटल है BJP making history by winning elections, Modi gaining control of something something. अच्छा जी, तो चलिए देखते हैं कि पाकिस्तान के लोग जो हैं वो क्या कह रहे हैं। भाई
अब मेरा जो एक क्वेश्चन लेकर आया हूँ, दिल का दर्द लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ, वो ये है कि अभी के जो इलेक्शंस, अभी सूबाई जो इलेक्शन चल रहे हैं हिंदुस्तान के अंदर, नरेंद्र मोदी वो भी जीत गया अच्छे वोट से। वो प्रिडिक्ट किया जा रहा है कि 2024 के अंदर भी वो बंदा ही हुकूमत करेगा। 2024 के अगर हुकूमत की हम बात करें तो टोटली पिछली हुकूमत की अगर बात करें तो 15 साल हो जाएंगे उनको हुकूमत को। तो हमारे यहाँ पर कोई आधा भी नहीं टिक पाता, कोई पूरा भी नहीं कर पाता। दूसरे नंबर पर अगर देखें तो 15 साल वो और 30 साल जो सीएम रहे हैं गुजरात के, 30 साल हुकूमत करेंगे। क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
जी बिल्कुल, इसके पीछे नरेंद्र मोदी की जो सोच है, उनकी पॉलिटिक्स है, उनकी पॉलिसीज़ है ना, वो सारा सारा कुछ इसके पीछे वो है, उसकी कामयाबी के पीछे। आप देखें कि किसी भी मुल्क की जो आवाम है ना, वो अपने हुक्मरान से चाहती है कि हमारे मुल्क में ना फ़ॉरेन इंटरेस्ट आए, लोग भरोसा करें, आपके ट्रस्ट करें। वो आप देखें इंडिया में अभी एप्पल का स्टोर खुला है, वो वहाँ पे टेस्ला को लेके आ रहे हैं, गूगल को लेके आए हैं, अब चंद्रयान उनका देखें मिशन, तो वो इन चीज़ों को लेके आ रहे हैं। अब आवाम देख रही है, हमारी तरह तो अंधी है नहीं पाकिस्तान की, पाकिस्तानी आवाम की तरह तो अंधी है नहीं कि हम सोए हुए हैं और आंखें मलते हैं और ऐसे अंधाधुंध हम इंटरेस्ट करते हैं लोगों पे।
चंद्रयान का जिक्र किया इन्होंने, तो मैं बता दूं कि भारत ने चुपके से एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर ली और इसकी चर्चा बड़ी कम हुई है, लेकिन मुझे लगता है कि चंद्रयान पहुंचाने से ज्यादा बड़ी कामयाबी है ये कि जो प्रोपल्शन मॉड्यूल था, जो चंद्रयान लेकर गया था अंतरिक्ष में, उस प्रोपल्शन मॉड्यूल को इसरो जो है वापस धरती पर ले आई। आप समझ रहे हैं, ये छोटी मोटी <laughs> कामयाबी नहीं है, ये इसरो की बहुत बड़ी कामयाबी है जो इसरो ने करके दिखाई है। और इसका इंपैक्ट क्या होगा आपको आगे पता चलेगा। आपको याद है ना, अमेरिका से नासा की तरफ से यह आया कि भाई चंद्रयान की जो टेक्नोलॉजी है वो हमें दे दीजिए, पता है ना। आप सोचिए कि चुपके से इसरो ने इतना बड़ा काम कर लिया कि वो प्रोपल्शन मॉड्यूल को वो वहां से लेकर धरती पर वापस चले आए भाई, लाखों किलोमीटर दूर से लेकर, लाखों नहीं मतलब जो स्पेस तक गया होगा, जो शुरुआती जो प्रोपल्शन मॉड्यूल है वो वो लेकर गए होंगे उतनी ऊपर, वो वापस लेकर आए। वो भी आसान काम नहीं है, टेक्नोलॉजिकली बहुत मुश्किल काम है ये, लेकिन इसरो ने करके दिखा दिया है भाई।
लेकिन उनका ये है कि ट्रस्ट लेवल वो चीज़ों को देख के बढ़ा है, ठीक है ना। उन्होंने देखा कि हमारे मुल्क में काम, उन्होंने स्पोर्ट्स पे काम किया, उन्होंने सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर डिपार्टमेंट में काम किया, उन्होंने एग्रीकल्चर में काम किया। आप जिसमें भी देखें ना इंडिया को, इंडिया बहुत आगे। अब जी ट्वेंटी समिट हुआ है, वहाँ पे देखें, अभी जहाँ पे भी नरेंद्र मोदी है ना, वो एक लीडर बन चुके हैं, वो आलमी लीडर बन चुके हैं, वो लीड करता है। ये कोप ट्वेंटी एट की जो अभी सबमिट हुई है, उसमें आप देखें हमारे वज़ीर आज़म साहब को देखें, वो एंड पे उन्होंने लगाया हुआ था दीवार के पीछे, ठीक है, और मोदी फ्रंट पे खड़ा था। तो ये चीज़ें देख के हमारे हुक्मरानों के लिए ये शर्मिंदगी का बायस है, वो उन्हें शर्मिंदा होना चाहिए, सीखना चाहिए।
सीखना चाहिए हमें,
और दूसरी बात यह है कि लोग बात करते हैं कि इंडिया इंडिया में भी करप्शन है, पाकिस्तान में भी करप्शन, ठीक है, वहाँ का थोड़ा सिस्टम ठीक है, करप्शन थोड़ी है लेकिन है। इसमें हमारे निज़ाम ये है गलत है कि हमारी ना रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी किसी और के पास होती है, अथॉरिटी किसी और के पास होती है। जब तक ये दोनों बातें इंडिया की तरह, जब इंडिया के वज़ीर आज़म के पास रिस्पॉन्सिबिलिटी और अथॉरिटी है, उसको कोई एस्टेब्लिशमेंट का बंदा, कोई ऊपर कोई अदलिया का बंदा, जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव, कोई उसको हटा नहीं सकता, ठीक है ना। और हमारे मुल्क में ये कल्चर है कि चार चार बंदे आते हैं, वो वज़ीर आज़म के तौर पे उनको एक बंदे ने वो बिठाना होता है सामने और उनके इंटरव्यू कर रहा होता है, ठीक है। जब तक ये कल्चर हमारे यहाँ रहेगा हम तरक्की नहीं कर सकते, तरक्की का सोच भी नहीं सकते। तो जनाब तरक्की का राज इंडिया का यही है, मोदी का। मोदी डेफिनेटली उसको अगली हुकूमत भी उसी की है, इसमें तो दो राय है ही नहीं। उनकी अपोजिशन है, वो बातें करती है, इल्ज़ाम भी लगाते हैं, लेकिन वो सब सबसे मुबर्रा है, ठीक है। उसने काम करके दिखाया है, उसने रोड्स का जाल बिछाया है अपने मुल्क में, और
ट्रेन्स का निज़ाम भाई जापान को बीट कर दिया ट्रेन्स के सिस्टम में।
बिल्कुल ऐसे ही है, जापान को बीट कर दिया। और पहले लोग यूरोप जाते थे कि यूरोप, अब यूरोप से लोग इंडिया आ रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं। और हम इंडिया का बहुत अच्छा सुनहरी मुस्तकबिल देख रहे हैं। अब हम एज ए एनिमी के तौर पे लेके उसको पॉलिटिकल और स्ट्रेटजिक जो हमारे रिलेशंस हैं उनको देख के, डिप्लोमेटिक रिलेशंस को, हम ये नहीं कह सकते कि इंडिया का ऐसा है या वैसे है। हमें रियलिटी बेस्ड फैक्ट्स पे बात करनी चाहिए और हम फैक्ट्स पे ही बात करते हैं कि इंडिया का रोशन है मुस्तकबिल और बहुत ज़्यादा रोशन है।
रियलिटी बेस्ड बात करनी चाहिए, फैक्ट्स पे बात करनी चाहिए, बिल्कुल। अगर हम देखें कि उनका मुस्तकबिल इतना रोशन हुआ है, हम नफ़रत करते हैं उनसे एज आ कौम, क्या नफ़रतें करनी चाहिए या उनकी जो पॉजिटिविटी चीज़ें हैं, जो पॉजिटिव चीज़ें हैं, जिन्होंने जिस तरह से उन्होंने आईटी में अपने आप को दुनिया में मनवाया, जिस तरह से वो अपने गाड़ी मैन्युफैक्चर में हर चीज़ के अंदर वो अपनी चीज़ को मैन्युफैक्चर करते हैं। चाइना से देखा ना, चाइना को भी बीट कर दिया। आप हर एक चीज़ सेक्टर के अंदर वो दुनिया को कम्पीट करते हुए आ रहे हैं। चाइना अभी अमेरिका और इंडिया मिलकर एक बहुत बड़ा कॉरिडोर बनाने जा रहे हैं जिसके अंदर यूरोप को भी एक करेंगे। वो देखें ना लीडर माइंडसेट किस तरह की है उनकी, हमारे पास इस तरह का लीडर क्यों नहीं पैदा होता, क्यों नहीं
ये तो शायद अमेरिका, इंडिया, सऊदी, यूएई ये लोग मिलकर बना रहे हैं ना, चाइना तो नहीं है शायद उसमें। नहीं, चाइना नहीं है भैया, चाइना का अलग मामला है।
आता, या लीडर आते हैं या बनने नहीं देते।
जी बिल्कुल, आ, हम इसी नफ़रत की वजह से यहाँ तक हैं, आगे नहीं पहुँच सके, ठीक है। आ, हम आ, इस नफ़रत को जब अब हम पस पुश्त डालेंगे, हम कोई और चीज़ देखेंगे, उनकी अच्छी क्वालिटीज़ देखेंगे, उनको पिक करेंगे, तभी हम कुछ कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि आपने बात की कि हमारे अच्छे लीडर्स क्यों नहीं पैदा होते, तो उसकी वजह यह है कि जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं ना, उनका बहुत बड़ा किरदार होता है कि अच्छे लीडर पैदा करने में, ठीक है। यहाँ पे हमारा एक तो तलीमी निज़ाम है, उसका बेड़ा बिल्कुल गर्क है, ठीक है ना। तलीमी इदारों में लीडर पैदा होते हैं, लेकिन यहाँ पे तलीमी इदारों में तुलबा तंजीमों के नाम पे अभी तो वो बैन है, लेकिन जहाँ पे चल रही हैं गुंडे पैदा कर रही हैं, और यही गुंडे जाके अभी भी उनको अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं उन तुलबा को, और बाद में भी वो उन्हीं में से लीडर जो निकलते हैं वो गुंडे होते हैं, वो लीडर नहीं होते। और वो गुंडे जब हुकूमत में आते हैं तो करप्शन होती है, ईमानदारी का तो कोई नाम निशान कहीं पे में नहीं होता, लूट मार और रिश्वत ज़नी और बाकी ये सारा कुछ चलता है, ये एक कल्चर बन जाता है। तो जब तक हम अपने educational सिस्टम को सही नहीं करेंगे, हम अपने गोल्स एम्स जो हैं हमारी, हम अपनी सोच को बड़ा नहीं करेंगे, ना हमारे लीडर निकल सकते हैं, ना हमारा मुल्क तरक्की कर सकते हैं, और ना हम एक अच्छी कौम में एक वहाँ पे अपना इमेज बना सकते हैं।
यार एक ही टाइम में सफ़र शुरू किया हमने, आपने देखा बर्रे सगीर से हम अलग हुए, हिंदुस्तान से अलग होकर आज वो आसमान की बुलंदियों को छू रहे हैं। किसी भी आईटी सेक्टर में देख लो आप, इनकी इकोनॉमी देख लो उनकी, अगर आप बात करोगे जीडीपी की तो फोर ट्रिलियन डॉलर्स को टच कर गई है।
जी बिल्कुल।
आज जब वो हमारी तरफ देखते होंगे तो क्या महसूस करते होंगे? या बांग्लादेश की बात करें, बांग्लादेश आज इतना डेवलप कर गया, वो हमारी तरफ देखता होगा क्या महसूस करता होगा? अफगानिस्तान की बात करें, वो आज देखें ना वहाँ पर तालिबान हुकूमत है, लेकिन फिर भी उनकी करेंसी इतनी स्ट्रांग हो गई है, पाकिस्तान को बीट कर दी करेंसी ने। कैसे देखते हो उन सारी चीज़ों को आप?
जी बिल्कुल, ऐसे इंडिया तो दूर की बात है, हम हम बांग्लादेश को देख लें, हमारी शाख थी, हमारे जिस्म का एक टुकड़ा था जो कि 1971 में अलहदा हुआ हमसे। तो अगर हम उसको देखें तो वो हम ना उसके अब कहते हैं ना एक टक्के के भी नहीं रहे, हमारे चार पाँच रुपए उसके एक टक्के के भी नहीं रहे। तो बात ऐसी है जब खुद गर्जी जहाँ पे फैली हो ना, जिसने वहाँ पे अपना राज बना रखो, तो कुछ भी नहीं होता। ये सारी बात होती है लीडरशिप की। अब मुजीब रहमान था, उनके अपने इख्तलाफात थे, जैसे हमने उनके साथ किया वो हमें पता है, तारीख़ उसको कभी फरामोश नहीं कर सकती, ठीक है। तो वो लीडर था, उसने अपनी कौम को एक सीमत में लगाया। और अब देखें आप बांग्लादेश, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर देखें, आप ढाका को जाके देखें, आपके होश उड़ जाएँ कि आप फिर यूरोप।
अब बांग्लादेश का जिक्र आ ही गया है तो मैं आपको बता दूं कि बांग्लादेश पर एक पूरी सीरीज मेरे Defence Detective चैनल पे चल रही है। तीन वीडियोस उसके आ चुके हैं, चौथा आने वाला है, कल परसों परसों नरसों में आ जाएगा, और अभी उसके बाद भी दो तीन वीडियोस और आएंगे, तो सात या आठ वीडियो की पूरी सीरीज है। उसमें बांग्लादेश के पैदा होने से लेकर और अब तक क्या क्या हुआ है, कैसे हुआ ये सब, उसकी सारी जानकारी जो है उसमें दी गई है। तो इसके लिंक जो तीन वीडियोस तो आ गए हैं, तो उसके लिंक्स मैं आपको इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग जाइए उन वीडियोस को देखिए, तब आपको असली एहसास होगा। और खासकर पाकिस्तान के लोग, आप लोगों से मैं कहूंगा कि इन वीडियोस को आपको देखना बहुत ज्यादा जरूरी है। बांग्लादेशियों को तो है ही, आपको देखना भी बहुत ज्यादा जरूरी है, जिससे आप समझ सके कि आपकी जो उस वक्त सरकारें थी या आ, आपके ऊपर जो कंट्रोल करके बैठा है वो क्या किया उसने और वो क्या कर रहा है।
जिससे आपको पता चलेगा कि जब कोई भारतीय कहता है ना कि बलूचिस्तान आपसे अलग हो जाएगा, सिंधु देश अलग हो जाएगा, तो वो क्यों कहता है, वो सब कुछ आपको उन वीडियोस को देखने के बाद समझ में आएगा। और यही बता दूं कि उनमें भारतीय सबूत बहुत कम है, इंडियन सबूत बहुत कम है, पाकिस्तानी सबूत, बांग्लादेशी सबूत, इंटरनेशनल सबूत वो ज्यादा मैंने उसमें दिखाए हैं। तो आप लोग जरूर जाकर वो वीडियो देखें।
यार सर कैसे हैं आप?
वालेकुम सलाम। अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं।
सर अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक। सर एक न्यूज़ जो कि पूरे के पूरे इंटरनेशनल मीडिया, Pakistani media तो इतना खास कवर कर नहीं रही, पूरी दुनिया कवर कर रही है। जैसे अभी सुबह इलेक्शन हुए हिंदुस्तान के अंदर, चार स्टेट के अंदर नरेंद्र मोदी ने अक्सरियत के साथ वोट को जीत लिया है।
जी जी बिल्कुल
अभी बताया जा रहा है कि चौबीस के अंदर भी उनके इलेक्शन आ जाएंगे। जो उन्होंने पहले गुजरात के अंदर पंद्रह साल हुकूमत की, अभी पंद्रह साल हुकूमत वो पूरे मुल्क के अंदर एज अ प्राइम मिनिस्टर बन के हुकूमत करेंगे।
ओके।
तो सर कैसे देखते हैं, क्या उनमें ऐसी बात है कि जो कि पंद्रह तीस साल हुकूमत करेंगे, एक बूढ़ा शख्स जो कि अपने स्टेट के लिए काम कर रहा, पूरी ज़िंदगी उसने हुकूमत के लिए लगा दी, पूरी ज़िंदगी अपने कौम के लिए लगा दी, क्या ऐसे लीडर सदियों में पैदा होते, पाकिस्तान में क्यों नहीं पैदा होते?
लीडर तो पाकिस्तान में भी पैदा होते हैं, उनको चलने नहीं दिया जाता, मौका नहीं दिया जाता, उनके हाथ पांव बांध के रखे जाते हैं।
हम्म, अच्छा,
और मोदी साहब जो हैं
फिर वो लीडर कैसे हुआ? लीडर तो वो होता है जो अपने आगे सबको झुका देता है। झुका इन द सेंस कि उसके आगे जितनी बाधाएं आती हैं, जितनी चुनौतियां आती हैं, वो उनसे पार पाता है, चाहे मुश्किल कितनी भी बड़ी हो, चाहे चुनौती कितनी भी बड़ी हो। लीडर उसे कहते हैं जो झुक जाए, जो लगे बहाना बनाने और लगे एक्सक्यूजेस देने, उसको लीडर नहीं कहा जाता। जाकर लीडर की डेफिनेशन पढ़िए फिर से और समझिए कि लीडर किसे कहते हैं।
वो एज अ इंडियन अपनी नेशन को और इंडिया को ऑल ओवर द वर्ल्ड बनवा चुके हैं। आप कहीं भी चले जाएं तो आपको इंडिया की मैन्युफैक्चरिंग बहुत ज़्यादा नज़र आएगी।
अच्छा,
अभी हमने देखा है हमारे गुलकार जो अली ज़फ़र, वो हमें दिखा रहे थे न्यूयॉर्क में जो मेन हॉल के कवर है वो भी मेड इन इंडिया बन रहे हैं।
मैंने भी देखा, मैंने भी देखा जी।
तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लेंगे किस कदर उन्होंने अपने आप को डेवलप किया है। हमारे साथ ही आज़ाद हुए थे, बल्कि उस टाइम हमारी इकॉनमी उनसे बेहतर थी, लेकिन हम लोग अपने ज़ाती जो है ना मफाद उसमें पड़ गए, हमें अवाम और मुल्क का कोई ख्याल नहीं।
हाँ जी, बिल्कुल सही कहा।
उन्होंने अपनी अवाम
अच्छा, एक तो साथ ही आज़ाद हुए, ये तो भाई मैं कहता हूं कोई साबित कर दे कि पाकिस्तान आज़ाद हुआ है तो मान जाऊं मैं। दूसरी बात कि उस समय आपकी इकॉनमी हमसे बेहतर थी, कितनी जीडीपी थी भला उस समय आपकी? कभी सर्च किया है 1947 में पाकिस्तान की जीडीपी कितनी रही होगी और भारत की जीडीपी कितनी थी? 10 साल बाद मान लीजिए 1960 में आपकी जीडीपी कितनी थी, हमारी जीडीपी कितनी थी? कभी आपकी इकॉनमी अच्छी नहीं रही सर, भारत से कभी आपकी इकॉनमी अच्छी नहीं रही। हाँ, एक बार करेंसी जरूर एक आध पैसे दो पैसे ऊपर हो गई थी। अब जैसे अभी अफगानिस्तान की करेंसी आपके ऊपर है, वैसे ही आपकी भी करेंसी हो गई थी एक आध बार।
समझे? ये मत कहिए कि आपकी इकोनॉमी हमसे बेहतर थी। और हाँ, एक डेढ़ बार शायद आपका जो फॉरेक्स रिजर्व था वो शायद थोड़ा सा ऊपर था, एक आध बिलियन ऊपर था, बस। इकोनॉमी ओवरऑल अगर देखें तो कभी आप इंडिया से आगे नहीं पहुंचे इकोनॉमी में, कभी भी। याद रखिए, जो भी चूरन खाया है आपने उसको निकाल के थूक दीजिए फौरन, वरना बढ़िया है साहब।
उन्होंने अपनी अवाम और एज अ इंडियन वो उन्होंने अपने आप को पूरी दुनिया में मनवाया है। जहाँ भी चले जाएं उनका माजी कैसा था, एज अ सियासतदान कैसे हैं, लेकिन आप ये देखें कि वो अब इंडिया कहाँ से कहाँ तक पहुँच गया और हम अभी तक अपने ही सियासतदानों को पकड़ के बैठे हैं।
वो सिर्फ बस हाँ, इसने ये किया, इसने वो किया।
किसी को इसने वो कर दिया, उसने वो कर दिया, जो आता है अपना कुछ नहीं बताता, अपने से पिछलों पे वो डाल देते हैं कि जी वो ऐसे कर गए थे और यूँ कर गए थे।
बिल्कुल सही
और जब तक हम अपनी ज़ात से हट के नहीं सोचेंगे, मुल्क का नहीं सोचेंगे, हमारा यही हाल रहेगा और उनका वही रहेगा।
सर।
और शायद आपने सुना हो मोदी साहब ने कहा है कि जी आप पाकिस्तान के साथ लड़ाई ख़त्म करें, इनकी तो आपस में ही चल रही है, हम अपना आगे तरक्की का सफ़र तय करते हैं।
सर कितनी प्राइड की बात होगी उनके लिए कि एक दुश्मन कंट्री जिसे हम सो कॉल्ड दुश्मन कहते हैं, वो हम यहाँ पर खड़े होकर उनकी तारीफ़ कर रहे हैं, उनकी उनकी खारजा पॉलिसी की, उनकी हुकूमत की तारीफ़ कर रहे हैं कि उनके लिए कितने प्राउड की बात होगी कि यार वो डेवलप कर रहे हैं।
बिल्कुल कोई बात
तारीफ़ वही होती है जो दुश्मन करता है।
बिल्कुल बिल्कुल इसमें तो कोई शक नहीं, इसमें कोई शक नहीं।
क्या क्या इस बात को मानते हैं कि तारीफ़ वही होती है जो दुश्मन करता है?
तारीफ मैं कर रहा हूँ तारीफ और उनकी कर रहा हूँ। इसमें देखें जो डेवलपमेंट हो रही है वो तो एक अच्छी बात है, वो हमारे यहाँ पे भी होनी चाहिए, हमारे सियासतदानों को भी वो सोचना चाहिए, मिल के काम करना चाहिए। ये नहीं कि वहाँ पे अपोजिशन कोई नहीं है, लेग पोलिंग नहीं होती, वहाँ पे भी होती है, लेकिन वहाँ पे डिलीवर डेवलपमेंट ज़्यादा है, वो लोग डेवलपमेंट ज़्यादा कर रहे हैं, आपस के मामलात भी वो देखते हैं, लेकिन यहाँ पे हमारे डेवलपमेंट कम है और आपस की रंजिशें और वो अवाम को बस इन्होंने ना बेवकूफ़ बनाया हुआ है, होटल सारे इकट्ठे ही हैं।
बिल्कुल सर। अच्छा, कैसे देखते हैं इन सारी चीज़ों को कि हम एक ही टाइम में सफ़र शुरू किया हमने, एक ही टाइम में हमने कहा कि हिंदुस्तान से अलहदगी चाहते हैं, हम ज़्यादा डेवलपमेंट की तरफ जाएंगे, ज़्यादा तरक्की करेंगे, हम एज अ कौम मुस्लिम हैं, हम ज़्यादा ज़्यादा अफजल हैं। आज देखते हैं दुनिया के अंदर अल्लाह ताला के निज़ाम को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप काफिर हैं, हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, अल्लाह ताला को सिर्फ आपने जो चीज़ें मांगनी है अल्लाह ने वो देनी है।
बिल्कुल
आज हम दुनिया के सामने वर्ल्ड में हमारी रिस्पेक्ट नहीं है।
ऐसे ही
हमारे बाहर से, मैं डेली का काम है, इंटरव्यू करता हूँ, हमारे जो बाहर फॉरेनर जो आते हैं पाकिस्तान में घूमने के लिए, हमारे जो बाहर से लोग होके आते हैं वो कहते हैं भाई हमारी कोई इज्जत नहीं as compare to Indian, Indian की बड़ी रिस्पेक्ट है।
ऐसे ही बिल्कुल।
तो रिस्पेक्ट कमाने के लिए क्या करना पड़ता है?
रिस्पेक्ट कमाने के लिए देखें, आपकी पहली बात को मैं वो लेके चलूँगा कि हमें अपने दीन को फॉलो करना पड़ेगा।
जी।
अब आप बाहर देख लें, जितने भी साइंटिस्ट जो भी अमेरिका वगैरह हैं वो हमारे दीन को फॉलो वो कर रहे हैं, हम लोग सिर्फ नाम के मुसलमान हैं और जो दीन पे पैरामल हमें होना चाहिए था वो चीज़ें हमें करनी चाहिए थी। अब वहाँ पे रमज़ान में जो यहूदी हैं वो लोग डिस्काउंट लगा देते हैं उन चीज़ों पे जो मुसलमानों की यूज़ की होती हैं, और यहाँ
कौन सा साइंटिस्ट है भैया जो आप लोगों को फॉलो कर रहा है भाई? कौन सा साइंटिस्ट ऐसा है जो आपके दीन को फॉलो कर रहा है? यार ये कौन सा चूरन खा लेते हो भाई, कहां से चूरन खाते हो ये? <laughs> अच्छा चलो, पिछले सौ साल में किसी एक इस्लामिक कंट्री से बता दो कि उसने ये टीका बनाया हो, साइंटिफिक रिसर्च। कितने आपके पेपर साइंटिस्टों के पब्लिश हुए हैं बड़ी बड़ी जगहों पे, साइंटिफिक पेपर्स बता दो मुझे। क्या बात करते हो यार, हर जगह आप लोग मजहब घुसा देते हो भाई, हर जगह मजहब घुसा देते हो। जहां पे दूर दूर तक कोई सबूत नहीं है वहां भी मजहब घुसा दोगे कि जी बाहर के साइंटिस्ट तो सब हमारे मजहब को फॉलो कर रहे हैं। घंटा फॉलो कर रहे हैं मजहब को भाई साहब, कैसी बात कर रहे हो यार। आपके यहां साइंस को लेकर बन्नू में क्या हुआ भाई? उस बेचारे असिस्टेंट प्रोफेसर को डार्विन की थियरी पढ़ाना महंगा पड़ गया। अब बात करते हैं साइंस को फॉलो करते हैं, साइंटिस्ट आपको फॉलो करते हैं। उस बेचारे ने डार्विन की थियरी पढ़ाई, माफी मांगनी पड़ी, रिटर्न में माफी मांगनी पड़ी, बोला कि नहीं पढ़ाऊंगा आपसे ये। क्या बात करते हो यार, क्यों अपने आप को सुपर साबित करना है बार बार? पता है ना किसको जताने की जरूरत पड़ती है कि हम सबसे बेहतर हैं, हम सबसे बेहतर हैं, हम सबसे बेहतर हैं। उसको जो कुछ नहीं होता, जो जीरो होता है उसको साबित करने की बार बार जरूरत पड़ती है। खैर जीरो भी तो बड़ा इंपॉर्टेंट है यार, जीरो भी कैसे को मैं क्या कंपेयर कर दिया मैंने। जीरो एक बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है भाई। लोग कहते हैं जीरो हो जीरो हो, नहीं नहीं, मैं गलत गलत मैंने दी। क्यों घुसाना है भाई यहां पे? सबसे बड़ी गलती आप लोग की यही, हर जगह आप लोग अपनी झूठी तारीफ करवाओगे। नाम बताओ ना भाई कौन सा साइंटिस्ट। अब ऐसे में तो आऊं तो मैं तो कहूं कि भाई <laughs> एक से बढ़कर एक साइंटिस्ट है जिन्होंने सनातन को फॉलो किया है, और मैं नाम गिनवा दूंगा, उनके सबूत हैं, उनके सबूत हैं। डॉक्टर रॉबर्ट जे ओपेनहाइमर, जिन्होंने दुनिया का, यहूदी थे, एटम बम बनाया था। अच्छा आपके यहां भी तो एटम बम है, यहूदियों की टेक्नोलॉजी है ना वो। यहूद और काफिर दोस्त नहीं हो सकते, और उन्हीं की टेक्नोलॉजी एटम बम आप यूज कर रहे हो। एक यहूदी ने बनाई थी एटम बम की तकनीक, और वो भी हिंदू धर्म ग्रंथों को पढ़कर, समझे? जाकर पढ़ लीजिए डॉक्टर रॉबर्ट जे ओपेनहाइमर के बारे में, निकोला टेस्ला हो और भी कई, मैं तो मैं तो यार लिस्ट दे दूंगा आपको। तो हम तो कभी ये नहीं कहते कि यार देखो फलाना साइंटिस्ट जो है वो वो तो सनातन को फॉलो कर रहा है और कितनी बड़ी अच्छी बात है, वो क्या मतलब, ठीक है यार, सबकी अपनी मर्जी, साइंस अलग है, रिलीजन अलग है। और हमारे यहां तो हमारे धर्म ग्रंथों को पढ़ेंगे तो वहां पे तो आपको पूरा का पूरा साइंस ही मिलेगा। जब पूरी दुनिया नहीं जानती थी ना कि इस पूरे ब्रह्मांड में नौ ग्रह हैं, नाइन प्लेनेट्स हैं, हमारे धर्म ग्रंथों में लिखा गया नौ ग्रह की पूजा होती है हमारे यहाँ, नाइन प्लेनेट्स।
हजारों साल पहले वो लिखा गया है, मल्टीवर्स के बारे में लिखा गया है। अब आजकल आपने सुनना शुरू किया ना मल्टीवर्स, हमारे यहां लिखा हुआ है। जिसको भी जरा भी शक हो, मैं आपको बता दूं, कार्ल सागन हुआ करते थे एक बहुत बड़े, आ, मैं तो उनको साइंटिस्ट नहीं कहूंगा, लेकिन वो डॉक्यूमेंट्री बनाते थे और बाकी सारी चीजें करते थे, बहुत अच्छे जबरदस्त आदमी थे, साइंटिस्ट भी थे। तो कार्ल सागन की एक डॉक्यूमेंट्री है यूट्यूब पर, आप जाकर सर्च करिएगा, उसमें आपको पता चलेगा कि सनातन धर्म और साइंस में क्या है। अगर ऐसा नहीं होता ना तो जाकर सर्च कीजिए सर्न, C E R N, CERN, Switzerland में है ना, बहुत बड़ी लैब है साइंटिफिक रिसर्च की। वहां पर पता है किसकी प्रतिमा लगी हुई है? भगवान शंकर की। पढ़िए जाकर आप उसके बारे में। तो अगर हम ये दावा करते हैं ना कि साइंस में और हमारे रिलीजन में बहुत गहरा संबंध है, तो ये दावे को प्रूफ करने के लिए सबूत मौजूद हैं पूरी दुनिया भर में, आपके में नहीं है। जहां पर कहा जाता है कि धरती चपटी है और धरती घूमती नहीं है, साकिन है। फर्क महसूस कीजिए, बुरा लगेगा आपको, लेकिन सच सुनना हमेशा बुरा लगता है, क्योंकि आप किसी एक चीज पर बिलीव करते हुए आ रहे हो। तो मैं तो सबूत दे रहा हूं। खैर,
यहाँ पे सौ रुपये वाले फ्रूट वगैरह हर चीज़ है ना, वो डबल ट्रिपल यानी कि हज़ार गुना महंगी हुई होती है।
बिल्कुल सही बात।
तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि उनकी थिंकिंग क्या है एक यहूदी की, और हमारे यहाँ पे मुसलमानों का क्या हाल है। तो हम तो पस्ती की तरफ खुद जा रहे हैं और अरूज उनके कदम वो अरूज पे हैं, सिर्फ इसी बात से है,
सर आपने कहा कि जो नॉन मुस्लिम से वो मुसलमानों को फॉलो कर रहे हैं। सर मैं समझता हूँ कि जो सबसे बड़ा रिलीजन है जी, इस्लाम को फॉलो कर रहे हैं।
इस्लाम को फॉलो कर रहे हैं।
मैं समझता हूँ जिस दुनिया में सबसे बड़ा रिलीजन है वो इंसानियत का रिलीजन है। अगर आप देखेंगे तो ये तो नेचुरल चीज़ है कि आप दूसरे को ज़िंदा रहने देंगे तो आपकी बका भी होगी।
बिल्कुल बिल्कुल
हमारे यहाँ पर सोच क्या ये है कि खाली मैं भी यार विन विन सिचुएशन पर हम लोग जीते हैं, हमारे लोगों की मेंटेलिटी है कि विन विन सिचुएशन हो।
बिल्कुल भी नहीं। देखें, मुसलमान तब बनता है जब पहले हमारा इस्लाम कहता है पहले इंसान बनो, इंसान के बाद आपका मुसलमान कहलाने का शुरू होता है।
जी बिल्कुल सही,
तो एज आ इंसानियत हम लोगों में तो बहुत कम है। आप देख लें यहाँ पे कुछ भी नहीं होता, कोई यहाँ पे हो जाए नफ्सा नफ्सी का आलम है, तो मैं तो शर्मिंदा ही हूँ इस बात पे।
बिल्कुल सही होगा। कैसे देखते हैं हमारे ये हालात ठीक होने में, एक अच्छा लीडर आने में, एक प्रोग्रेस करने में, पाकिस्तान भी नॉमिनेट होने में कितना टाइम दरकार है?
देखें जी, जब तक अवाम अपने हालात ख़ुद नहीं ना बदलेगी, इस मुल्क की तकदीर नहीं बदलने वाली। पहले चाहिए अवाम अपने आप को बदले, हम लोग इंसाफ करें, सही तोलें, ये काम करें, फिर ही हम आगे बढ़ सकते हैं। यहाँ पे जिसका दाल लगता है वो लगा लेता है, और फिर आपको तो पता ऊपर तक ऐसे ही चलता जाता है। जब तक हम ठीक नहीं होंगे, हम अल्लाह पे तवक्कल नहीं करेंगे, तब तक इस मुल्क का कुछ नहीं हो सकता।
बिल्कुल बिल्कुल सही होगा। एक लीडर आता है जो कि अपने मुल्क को एक नया ख्वाब देता है, एक मुल्क को नेशनलिस्ट बना देता है, अपनी कंट्री के लिए जियो, अपनी कंट्री के लिए मरो।
बिल्कुल
बाहर के चाइना के मोबाइल फ़ोन का वो बाइकआउट करते हैं, चाइना की चीज़ों का बाइकआउट करते हैं।
जब वो चाइना के चीज़ों का बायकॉट करते हैं थोड़ा टाइम मुश्किल जाता है इंडिया के लिए, लेकिन आज वो टॉय मैन्युफैक्चर के अंदर दुनिया में पहले नंबर पर आ रहे हैं।
बिल्कुल।
आज अगर वो बात करेंगे आप गाड़ी मैन्युफैक्चर के अंदर दुनिया में उनकी गाड़ियाँ एक्सपोर्ट होती हैं। आईटी की बात करेंगे दुनिया इंडिया की आईटी लेना चाहता है, दुनिया अपने आईटी इंजीनियर्स को बाहर एक्सपोर्ट कर रहा है, इंजीनियर्स को भेज रहा है और अपने मुल्क में रेवेन्यू जनरेट कर रहा है।
बिल्कुल। एक्सपोर्ट कर, बिल्कुल। ऐसे ही।
क्या कहना चाहेंगे कि इस तरह का विजन, इस तरह का लीडरशिप, इस तरह की मेंटेलिटी कब मिलेगी पाकिस्तान?
चलिए अब छोड़िए, वीडियो खत्म करते हैं। मुझे एक बड़ी अच्छी चीज़ लगी कि अभी मैंने जो टॉय मार्केट वाली बात थी, बाइकआउट टॉय और ये वो चाइना के प्रोडक्ट, और उसके मैंने जिक्र किया था अभी दो तीन दिन पहले वीडियो में, तो बड़ा अच्छा लगा ये देख के कि जो आ, पाकिस्तान के यूट्यूबर्स हैं वो मेरा वीडियो देख रहे हैं और उससे नॉलेज गेन कर रहे हैं। ये अच्छी बात है कि भाई जहां से भी नॉलेज मिले, कहीं से भी नॉलेज मिले, नॉलेज को गेन करिए और उसको समझिए। तो बड़ा अच्छा लगा कि उन्होंने जिक्र किया, तो शायद मेरा वीडियो देखो, मे भी हो सकता है कि कहीं और से उन्होंने पढ़ा हो, लेकिन हो सकता है क्योंकि अभी दो तीन दिन पहले ही मैंने शायद इन्हीं का वीडियो था या किसी और का वीडियो था, उस पर रिएक्शन दिया था, तो उसमें इसका जिक्र किया था मैं। तो अच्छी बात है कि पाकिस्तान के यूट्यूबर्स कम से कम अगर एजुकेट हो रहे हैं, वो कल को जा रहे हैं, जनता के बीच जा रहे हैं, उनको ये बता रहे हैं, अगर उनमें से भी एक दो लोग एजुकेट कर पाए वो जनता को, तो बड़ी बात है। इसमें हमारा तो नहीं, लेकिन पाकिस्तान का ज़्यादा फायदा है, पाकिस्तान के लोगों का ज़्यादा फायदा है कि थोड़ी बुद्धि खुले उनकी, तो अच्छी बात है। बाकी रही बात वीडियो में आपने देखी ही लिया कि लोगों की बात क्या है। और देखिए इलेक्शन का क्या है ना हमारे यहाँ, कि मैं हमेशा एक ही बात कहता हूं, मेरा एक सूत्री फंडा है आज से नहीं हमेशा से, जो काम करेगा वो वोट पाएगा। मुझे काम दिख रहा है तो मैं वोट दूंगा, काम नहीं दिखेगा मैं वोट नहीं दूंगा, मैं किसी और को चुनूंगा। तो हमारी जनता ऐसे तय करती है कि हमारे देश की बागडोर किसके हाथों में होगी। और अगर वो दो टर्म उसने मोदी के हाथों में दे दिया है, तीसरा टर्म भी अगर वो देगी तो रिजल्ट आएंगे तो आपको पता चल जाएगा। लेकिन हाँ, सरकार इसीलिए होती है कि वो लोगों के लिए काम करे, वो लोगों को रोजगार दे, लोगों को सड़क दे, रेलवे दे, बस दे, एनवायरनमेंट का ख्याल रखे, नई नई तकनीक लेकर आए, रोजगार के नए अवसर पैदा करे, और वो सब धीरे धीरे हो रहा है। मैं ये नहीं कहता कि कोई भी गवर्नमेंट हंड्रेड परसेंट परफेक्ट है या अभी जो गवर्नमेंट है वो हंड्रेड परसेंट परफेक्ट है, नहीं है, लेकिन फर्क दिख जाता है ना कि कौन सिर्फ बातों बातों में बोलता है, कौन सिर्फ जबरदस्ती के मुद्दे बना रहा है, कौन ग्राउंड पे काम करके दिखा रहा है। तो जो ग्राउंड पर काम करेगा, सड़क, बिजली, पानी, नौकरी, महंगाई, जो इसके लिए काम करेगा वो वोट पाएगा, और वही हो रहा है। आप लोग बताएं वीडियो कैसा लगा। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।